नमस्कार, मैं danish anzar और आप देख रहे हैं पीआरबी जाफरा बाजार कटरा गोरखपुर में मौजूद है और लगातार गोरखपुर के गली और कूची में हम जा रहे हैं ताकि ज़मीनी हकीकत पता चले क्या सरकार जो पाँच साल काम किए जनता कितनी संतुष्ट हुई, क्या दोबारा yogi adityanath को सत्ता में लाना चाह रही है या फिर वो कहीं और ऑप्शन देख रही है। तमाम पार्टियां हैं और akhilesh yadav भी मैदान में हैं, तमाम लोग से जानेंगे। सबसे पहले अगर शुरुआत अगर आपसे करते हैं तो कैसे देख रहे हैं पूरा पाँच साल Yogi जी रहे, आपके शहर के मुख्यमंत्री रहे, कैसा रहा?
देखिए, ऐसा है कि हमारे शहर के मुख्यमंत्री हैं, हमें उनका आदर और सम्मान करना है और वो आदर और सम्मान के लायक है। लेकिन विकास के मुद्दे पर बात किया जाए तो यहाँ गोरखपुर में कोई विकास नहीं, कोई विकास नहीं।
कोई विकास नहीं हुआ। क्या माहौल लग रहा है यहाँ का, परिवर्तन होगा या गढ़ में गढ़ ही रहेगा Yogi जी का?
भैया परिवर्तन आ चुका है। आप जहाँ खड़े हैं जाफरा बाजार, आप सामने देखिए गंदगी का अंबार लगा है, सामने देखिए नालियां टूट गई। यही जाफरा बाजार जहाँ यहाँ से दस कदम आगे जाइएगा, यहाँ यहाँ तक का भैया पानी लगा है। हमारे पूर्व विधायक विजय बहादुर यादव सपा के कैंडिडेट होने के बावजूद भी, जो अभी वर्तमान में विधायक नहीं है, इतने इतने पानी में घुस के तमाम परिवारों का हाल चाल लिया गया।
लेकिन ये तो सीएम सिटी कहलाता है भाई, यहाँ भव्य सब कुछ होगा।
भाई भव्य हो रहा तभी तो, तभी तो इतना इतना पानी लग रहा है। गोरखपुर एक कटोरा माना जाता है जहाँ पे पानी भर जाता है और पानी को निकासी करने का कार्य किया जाता है। यहाँ पे निकासी का कार्य बंद कर दिए हैं, यही विकास हुआ है। बस मंदिर उन्होंने अपने चमकाए, अन्यथा कोई कार्य नहीं किया है। बीच रोड में, बीच शहर में आप खड़े हैं, यहाँ पे स्टीमर चलने का कार्य होके यही yogi adityanath ने विकास का कार्य किया है।
युवा हैं आप, क्या मुद्दा क्या होगा फिर चुनाव
मुद्दा यही होगा रोज मुद्दा अब की बार राष्ट्रवाद का कोई मुद्दा नहीं है। अब की बार जो मुद्दा है वो विकास का मुद्दा है, रोजगार का मुद्दा है और अनेकों स्वास्थ्य का मुद्दा है, अनेकों मुद्दाएं हैं। आज युवा हर तरह से परेशान है।
में? क्या लग रहा है अखिलेश आ रहे हैं, Yogi जी वापसी करेंगे?
भाई मेरा मानना तो एक ही चीज़ है और मैं दिल से कह रहा हूँ, और ये आने वाले 10 मार्च को रिजल्ट आ जाएंगे सामने, कि मैं अभी से akhilesh yadav जी को बधाई देना चाहता हूँ 26 जनवरी के खुशी में कि अखिलेश भाई हमारे फुल बहुमत से आ रहे हैं तो आ रहे हैं, सपा आ रही है, bjp साफ हो रही है, साफ हो रही है bjp, बिल्कुल सपा, सपा आ रही है, सपा को कोई रोक नहीं पाएगा।
Yogi लहर रुक, Yogi लहर को रोक पाएंगे? गोरखपुर में खड़े होकर आप कह रहे हैं,
हम गोरखपुर में खड़े होकर कह रहे हैं, और जो इनका चुनाव का मुद्दा था ना, हिंदू मुसलमान सब समझ चुके हैं कि ये केवल हिंदू और मुस्लिम भाई को लड़ा रहे हैं। सारी जनता समझदार हो गई है, ठीक है, 19 से जनता समझदार हो गई है, जनता जवाब देने के लिए तैयार है।
भाजपा अभी तक युवाओं के लिए कुछ नहीं की है, सिर्फ सड़क निर्माण कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। कम से कम युवाओं को तो नौकरी तो देना चाहिए।
कोई भाजपा ऐसी।
नहीं हो रहा है, वो सिर्फ पेपर में हो रहा है। फैक्ट्री दिखा रहे हैं तो अमेरिका की दिखा रहे हैं, पुल दिखा रहे हैं तो कलकत्ता का दिखा रहे हैं।
लाइट वाइट तो लगा हुआ है पूरा यहाँ स्टेशन से लेके उधर।
यहाँ स्टेशन से लेकर लगा हुआ है, लेकिन इधर कहीं बता दीजिए मेन रोड है, यही मेन रोड को बनवाया गया, वो भी कम से कम दस साल के बाद ये रोड बनी थी, जितना गड्ढा होने के बाद।
भाई जहां पार्षद निधि से बनी गई,
फिर गलियों में अगर चले जाएं, थोड़ा मोहल्लों टाइप में चले जाएं तो इतना गड्ढा मिलेगा। यही बगल में मोहल्ला है, कम से कम नहीं एक महीना तक लगातार इतना इतना पानी लगा हुआ था, कोई नहीं आया था देखने के लिए। विधायक जी तो आज तक यहाँ पे दिखाई नहीं दिए, यहाँ के विधायक विपिन सिंह।
कहा जाता है कि यहाँ पे जो मंदिर है कभी हारता नहीं है, जो चुनाव लड़ता है मंदिर गोरखनाथ, वहाँ लग, फिर से चुनाव में मैदान में योगी जी लगता है हार पाएंगे।
बिल्कुल हारेंगे। एक बात बताइए, अगर आप 25 साल से यहाँ सांसद हैं, मेन बात यही, इसीलिए आपको ये आपका घर कहा जाता है। जब भाजपा ने yogi adityanath को टिकट नहीं दिया था, हिंदू युवा वाहिनी द्वारा इनको जिताया गया था, चुनाव लड़वा के जिताया गया था। मैं आपको इस बात को बताना चाह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से।
इसलिए तो कह रहा हूँ कि मंदिर कभी हारता नहीं है।
नहीं नहीं, मंदिर क्यों नहीं हारता है, हारता क्यों नहीं है? यहाँ चुनाव एक तरफा होता है। जब मुद्दों पे नहीं चुनाव होगा, जब जाति विशेष पे चुनाव होगा, तो हमेशा चुनाव को भटकाने का कार्य किया। जैसे 1970 में इंदिरा गांधी ने पार्लियामेंट्री फोर्सेस का इस्तेमाल करके जयप्रकाश नारायण केस का वर्डिक्ट आया था, वही कार्य आज भाजपा की सरकार कर रही है चुनाव जीतने के लिए कि डीएमएसपी लगे हैं भीड़ जुटाने के लिए। ये डीएमएसपी कहाँ गायब थे भाई, जब हमारे लोग लॉकडाउन में करोड़ों मजदूर, संघर्षशील व्यक्ति जमीन पे पैदल चल रहे थे, कहाँ मौजूद थे भाई? आज ये बसें कहाँ थीं?
amit shah कैराना से प्रचार शुरू कर दिए, क्या amit shah के मैदान में कूदने से कैराना से कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं हिंदू मुसलमान किया जा रहा है, कुछ फायदा पहुंचेगा?
देखिए भैया, amit shah ने हमेशा हिंदू मुसलमान की राजनीति की। मैं आपके को एक बात और बताना चाह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से कि ये जो राजनीति अब हो रही है, ये हिंदू मुसलमान की राजनीति हो रही है, अन्यथा कोई राजनीति नहीं हो रही है। आप एक बात बताइए, लोग कह रहे हैं दस आदमी से ज़्यादा चुनाव प्रचार में नहीं चलेंगे, लेकिन यहाँ से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पे महंत yogi adityanath जी का घर है, जहाँ पे खिचड़ी का मेला चल रहा है। एक व्यक्ति, कोई एक व्यक्ति भी वहाँ पे मास्क लगा के नहीं मिलिएगा। लाखों करोड़ों की जनसंख्या है, भीड़ है, उस समय कोरोना नहीं फैल रहा। इन्होंने केवल जाति विशेष देख के कोरोना को, कोरोना को भी इन्होंने जाति विशेष के रूप में ढाल दिया है।
है गुंडागर्दी यही है कि ये सरकार खुद गुंडों की सरकार है। गुंडे लोग जब सरकार में बैठ जाएंगे तो गुंडागर्दी ऑलरेडी खत्म हो जाएगी। जबकि आप देख लीजिए पाँच साल में जब आ, आ, खुद दंगाई लोग खुद जो है क्या नाम है, आज तक पाँच साल में एक भी दंगा पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ। आप बिल्कुल सफलता आप, ये सफलता आप कह सकते हैं, पर जब खुद जो है चोर जब का क्या नाम है तिजोरी रखवाली करेगा तो फिर कहाँ से हो पाएगा?
तो सफलता है ना ये तो bjp की। मतलब एक संत को आप क्या चोर जैसे शब्द का इस्तेमाल कर रहे
बिल्कुल बिल्कुल।
संत उसको नहीं कहेंगे। मैं भगवा कपड़ा अगर पहन लूं तो मुझको संत नहीं कहा जाएगा। मेरा भाई अगर ये भगवा कपड़ा पहन ले तो इसको संत नहीं कहा जाएगा। संत उसको कहा जाता है जो अपनी विचारधाराओं को त्याग करता है, आपके लिए, हमारे लिए, हर जाति विशेष के लिए अच्छा सोचता है।
हो, मतलब योगी जी को संत नहीं मानते हैं।
बिल्कुल नहीं मानते हैं।
कैसे संत हुए? संत होते हैं तो लैंड क्रूजर में चलते हैं। कौन संत लैंड क्रूजर में चल रहा है हमको आप ये बता दीजिए, प्रदेश में या पूरे देश में।
Yogi का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं तो।
कोई नहीं, कोई नहीं, कोई प्रभाव नहीं। अखिलेश भाई हमारे आ रहे हैं। मैंने आपसे पहले कहा है कि मैं पहले से बधाई दे दिया हूँ।
यही बताइए, amit shah अगर आते हैं यहाँ पे भाषणबाजी होगा तब तो जनता पलट जाएगी।
क्या कुछ नहीं, जनता समझदार, कुछ नहीं प्रभाव पड़ेगा।
amit shah से कुछ प्रभाव पड़ेगा? चाणक्य माने जाते हैं, जहाँ जाते हैं चुनाव जीत जाते हैं।
उनके आने से यही होगा, एक हज़ार सीट कुर्सियाँ लगी रहेंगी और पचास तो प्रत्याशी बैठे रहेंगे और नब्बे प्रत्याशी गायब हो जाएंगे उनका चेहरा देख के। बस यही जान लीजिए। और बिना बुलाए अखिलेश भाई हमारे अगर बुलाते हैं तो देख लीजिए जनता की कितनी भीड़ होती है। इनकी सभा ही की वजह से, इनकी सभा का भीड़ देख के ही जनता टूट पड़ी akhilesh yadav में। तो इन्होंने कोरोना का माहौल दे दिया, हवा दे दिया, कोरोना चल रहा है,
ये ये बताइए, मुख्यमंत्री के पड़ोसी होने का कोई फायदा?
कोई फायदा नहीं, कोई लाभ नहीं। इससे अच्छा तो वो सांसद थे तो कुछ लाभ मिल जाता रहा, इसमें बेकार है।
मतलब आपके हिसाब से भी पूरी तरीके से यहाँ पे akhilesh yadav आ रहे हैं,
एकदम निश्चिंत, जीत निश्चिंत।
जीत निश्चित है। क्या माहौल बन रहा है यहाँ पे?
समाजवादी का माहौल बन रहा है।
ये Yogi जी के गढ़ में समाजवादी टिकेगी?
नहीं, Yogi जी हारेंगे इस बार।
ये हम लोग
अपनी
हार जाएंगे,
नौ की नौ सीट जीत रहे हैं,
सीट वो खुद नहीं बचा पा रहे हैं, अपनी सीट ही बाहर जा रहे हैं।
अपनी सीट हार जाएंगे।
आखिर
समाजवादी पार्टी की।
हाँ हाँ,
उपचुनाव तो हारे ही है ना, उपचुनाव हारे थे ना 2018 वाला, तो हारेंगे क्यों नहीं? ऐसा थोड़ी ना, नामुमकिन थोड़ी ना है कोई चीज़।
हार जाएंगे।
जी बिल्कुल,
ये राम मंदिर का प्रभाव नहीं पड़ेगा?
कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यही तो बोल रहे हैं कि विकास विकास वगैरह कुछ तो हुआ नहीं, लाशें बह रही थी गंगा में कोरोना के टाइम पे, कोई विकास हुआ नहीं। तो इसको जो है चुनाव जब करीब आ गया है तो इसको क्या किए हैं कि धर्म के नाम पर बांट दिए इसको।
कहा जाता है कि गोरखपुर में रहना होगा तो Yogi Yogi कहना होगा।
वो तो भाई जो कहते हैं वो जानते होंगे, हमें तो नहीं लगता ऐसा कुछ है यहाँ।
आप कहेंगे Yogi Yogi?
नहीं भैया, हम क्या कहेंगे, नहीं हम कुछ नहीं कहेंगे इसमें।
नहीं कहेंगे। हाँ,
आपको मैं बताना चाहूंगा, ये लोग कहते हैं, ये लोग का नया नारा निकला है, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे।
हाँ,
हाँ, और पूरे यूपी में हम भगवा लहराएंगे, इन लोग का ये नारा है। असलियत में तुम खुद लोग, तुम लोग खुद 1990 से लेके आज तक सन 2014, सन 2019, सन 2017 में राम के नाम पे आए हो और तुम राम को लाओगे, मर्यादा पुरुषोत्तम राम को लाओगे। अरे यार, ये तो अपमान कर रहे हो तुम लोग कह के।
वो तो कह रहे हैं akhilesh yadav जो है मंदिर बाधा निर्माण में बाधा डाल रहे हैं,
अरे कैसे ये बताइए, हम आप ही के से पूछेंगे, akhilesh yadav क्या सुप्रीम कोर्ट के ऑफिस में बैठते थे? akhilesh yadav का ऑफिस या तो सुप्रीम कोर्ट के ऑफिस में होगा।
चाहते नहीं थे मंदिर बने।
अरे क्यों, एक बताइए, केंद्र सरकार, ये राज्य सरकार की इंस्ट्रक्शन होती है सुप्रीम कोर्ट में? आप ये बताइए, संघ के कार्यालय में राम मंदिर का फैसला हुआ था कि कहाँ फैसला हुआ था?
बन के कंप्लीट नहीं हुआ
मैं आपसे ये जानना चाहूंगा। सुप्रीम कोर्ट में हुआ तो सुप्रीम कोर्ट की ये सौगात है ना, 125 करोड़।
bjp, bjp कहीं नहीं इसमें।
बिल्कुल bjp कहीं नहीं है, जो खुद राम के नाम पे, जो खुद जिनकी बात, जो राम को लाने की बात करते हैं और जो खुद राम के नाम पे आए हैं।
कहीं नहीं है, बिल्कुल नहीं है। जमीनी स्तर पे है ही नहीं, सिर्फ अखबारों में है, न्यूज़ चैनलों पे है और कहीं नहीं है, जमीन पे है ही नहीं।
जमीन पे गायब है। क्या लग रहा है bjp है जमीन पे आ रही है bjp?
विधायक मार खा रहे हैं, विधायक विधायक की
हाँ नहीं, क्या लग रहा है, क्या माहौल बन रहा है, आ रही है bjp सत्ता में?
नहीं, bjp नहीं आ रही है।
आ रही है तो साइकिल आ रही है, साइकिल पे गद्दी पे पूरा प्रदेश इस बार बैठेगा और गद्दी का मज़ा उठाएगा।
कमल में क्या दिक्कत हो गया?
कमल में बहुत सी दिक्कतें हैं, कमल ने कुछ किया ही नहीं है। खुशबू की तो बात छोड़िए, बदबू बदबू इतनी गंदी आ रही है उससे कि आप खुशबू की बात कर रहे हैं। आप ही बता दीजिए कि आप किसको वोट देना चाहते हैं, आपके हिसाब से हम बोल दें।
सीएम सिटी कहलाता है, यहाँ तो सब कुछ ठीक हुआ होगा, मुख्यमंत्री है यहाँ के।
नहीं, यहाँ पे बस कहने की बातें हैं, न्यूज़ पे चल जाने से कोई चीज़ें अच्छी नहीं हो जाती हैं।
यहाँ तो कहा जाता है मुसलमान भी सत्तर परसेंट Yogi जी के साथ है।
ऐसा कुछ नहीं है, मुसलमान पूरा सपा के साथ है, पूरा पूर्ण बहुमत के साथ सपा के साथ है, ऐसा कुछ नहीं है। बस ये कहने की बातें हैं, न्यूज़ पे चलाने से चीज़ें बदल नहीं जाती हैं। ज़मीनी स्तर पे जब आप देखिएगा तो वो एकदम अपोजिट रहती हैं चीज़ें। जैसे इन्होंने ये दिखाया कि कोविड के लिए मैं बहुत सा काम कर रहा हूँ, लेकिन उन्होंने कोई काम नहीं किया।
क्या लग रहा है इस बार Yogi जी आ रहे हैं?
हमारे परम हम परम भक्त विजय बहादुर यादव जी के साथ हैं और इस बार आएंगे, पूर्ण बहुमत से ग्रामीण में आएंगे। गोरखपुर ग्रामीण विजय बहादुर यादव भारी बहुमत से जीत रहे हैं। इस बार कोई काट सकता, बगैर राजनीतिक बात हम नहीं कर सकते इसके आगे।
और Yogi जी का क्या लग रहा है, पाँच साल कैसा रहा?
हमारी विजय बहादुर यादव जीत रहे हैं इस बार पूरे बहुमत से। संपूर्ण हम नहीं जानते, हम खाली एक को जानते हैं, विजय
अरे तो Yogi जी के बारे में बताइए ना कुछ, Yogi जी क्यों नहीं? भाई आपके मुख्यमंत्री आपके शहर के, आप नहीं जानते Yogi जी को?
को जानता हूँ, विजय बहादुर यादव को। किसी को हमारे वही मुख्यमंत्री, हमारे वही सांसद हैं, हमारे वही विधायक हैं, हमारे वही आने वाले प्रधानमंत्री होंगे।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
आशीष कुमार गुप्ता।
आशीष कुमार गुप्ता जी। जाफरा बाजार के पास हम यहाँ पे हैं और तमाम लोगों से बातचीत की, सबने बड़ी बेबाकी से अपनी अपनी राय दी। फिलहाल इस वीडियो में इतना, मिलता है अगली वीडियो से, बने रहे हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।